तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल विद्या ज्ञानार्जन में। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हमने <clears throat> दसवीं दसवीं यूनिट शुरू कर दी है और उसमें हम राजस्थान की संस्कृति पढ़ रहे हैं। तो संस्कृति का मतलब इसमें सब कुछ आ जाएगा जो राजस्थान में होता है, और ना सिर्फ ये रीट के लिए, बाकी फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और राजस्थान आरपीएससी की और आरएस एमएसएसबी की जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं उन सब के लिए इम्पोर्टेंट होती है। तो हम बहुत ही ध्यान से और आराम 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 से चलेंगे, क्योंकि नौ यूनिट हमने कंप्लीट कर ली है। ग्यारहवीं बारहवीं यूनिट शिक्षा शास्त्रीय मुद्दे हैं, तो वो अपन नॉर्मली मतलब कम ध्यान दे के या फिर वो तो अपन आप लोग गाइड्स में से भी तैयार कर सकते हैं, उनमें पढ़ने वाला कुछ इतना ज़्यादा होता नहीं है। तो हमने जो दसवीं यूनिट है हमारी राजस्थान, वो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट होगी, क्योंकि उसमें से, क्योंकि अपन राजस्थान के एग्ज़ाम दे रहे हैं तो क्वेश्चन भी सबसे ज़्यादा आते हैं, तो इस पर ज़्यादा ध्यान देते हुए चलेंगे। एग्ज़ाम की डेट अभी तक अनाउंस नहीं हुई है, तो आराम से अब हम लोग पढ़ेंगे। तो हम लोग पढ़ रहे थे दोस्तों राजस्थान की सभ्यताएँ और पांच सभ्यताएं हमने पढ़ ली थी। आज हम पढ़ेंगे बैराठ सभ्यता। तो बड़ी बड़ी सभ्यताएं पढ़ ली थी हमने मोस्टली, तो बैराठ और एक रंगमहल, ऐसे एक दो सभ्यताएं और इम्पोर्टेंट हैं, बाकी सब छोटी छोटी सभ्यताएं हैं। उनमें से तो सिर्फ यही पूछा जाएगा कि ये सभ्यता कौन सी जगह पे पाई जाती है। तो बैराठ का अध्ययन करते हैं। बैराठ अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सर्वप्रथम उत्खनन हुआ था अठारह सौ सैंतीस में, कैप्टन बर्ट भाब्रू शिलालेख की खोज की थी इन्होंने, कैप्टन बर्ट ने दोस्तों। और यहीं से ऐसा माना जाता है कि यहीं से बैराठ सभ्यता का मतलब का उत्खनन प्रारंभ हो गया था। वैसे टेक्निकल रूप से उत्खनन किया था उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस में दयाराम साहनी ने, और फिर आगे चल के उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में नील रत्न बनर्जी और कैलाशनाथ दीक्षित। तो अगर ऑप्शन में कैप्टन बर्ट आता है तो आपको कैप्टन बर्ट ही करना है, है ना। और अगर कैप्टन बर्ट नहीं आता है, दयाराम साहनी और ये तीनों आते हैं, तो इनमें सबसे पहले की थी दयाराम साहनी ने। लेकिन ऑप्शन में अगर बर्ट आता है तो बर्ट ही करना है, क्योंकि बर्ट ने अठारह सौ सैंतीस में भाब्रू शिलालेख की खोज कर दी थी और वहीं से मतलब वो बैराठ सभ्यता से, से ही रिलेटेड था, तो वहीं से <clears throat> इस सभ्यता का उद्गम हो जाता है। तो किसने किसने खोज की थी? कैप्टन बर्ट ने, दयाराम साहनी ने, नीलरत्न बनर्जी ने और कैलाशनाथ दीक्षित ने। दोस्तों जो बैराठ है अपना अलवर वाला क्षेत्र है, वो बैराठ अलवर में है। अलवर वाला जो क्षेत्र है वो मत्स्य जनपद की राजधानी रहा है। प्राचीन काल में जो सोलह जनपद थे उनमें से एक मत्स्य जनपद था, और मत्स्य जनपद की राजधानी कौन थी? बैराठ था। ठीक है। अब यहाँ पे प्रमुख जो उत्खनन स्थल है दोस्तों, कई बार ये मतलब ये ही दे दिया गया है क्वेश्चन, बीजक पहाड़ी निम्न में से संबंधित है। तो बीजक पहाड़ी, भीमदेव डूंगरी, महादेव डूंगरी उत्खनन का स्थल, इन डूंगरियों पे सबसे ज़्यादा उत्खनन यहाँ पे किया गया है। तो ये डूंगरियों के नाम याद रखना दोस्तों, क्योंकि कई बार यही पूछ लिया गया है कि निम्न डूंगरी संबंधित है। ठीक है।
अब यहाँ पे कौन से काल के अवशेष मिले हैं? तो दोस्तों यहाँ पे सबसे ज़्यादा तो मिले हैं मौर्यकालीन और कुछ उससे पहले के अवशेष मिले हैं। तो अगर अपन को पूछा जाए, जैसे कालीबंगा में हड़प्पा कालीन और पूर्व हड़प्पा कालीन अवशेष मिले थे ना, वैसे ही ये इतनी पुरानी नहीं है, इसमें मौर्य काल के और उस कुछ उससे पहले के अवशेष इसमें मिले हैं। तो अपन को पूछा जाए मौर्य काल के अवशेषों से संबंधित मतलब किस सभ्यता से मौर्य काल का संबंध है, तो बैराठ सभ्यता से है, ठीक है। अठारह सौ सैंतीस में भाबरू पहाड़ी से अशोक के प्रस्तर लेख, प्रस्तर लेख का मतलब होता है पत्थर पे जो लेख लिखा गया था, है ना। तो जो भाबरू पहाड़ी पर कैप्टन बर्ट ने जो लेख खोजा था वो प्रस्तर लेख था, और मतलब प्रस्तर लेख मतलब पत्थर पे लिखा गया था, जिसे हम भाबरू शिला लेख भी बोलते हैं। और ये ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था। लिपि याद रखना दोस्तों, क्योंकि हमने हिस्ट्री पढ़ी थी तब अशोक पढ़ा था, तब भी अध्ययन किया था, तो ये हिस्ट्री का क्वेश्चन भी हो जाता है राजस्थान के संस्कृति के साथ साथ, मतलब इंडियन हिस्ट्री से भी रिलेट करता है। तो ये ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है और अशोक के बुद्ध धम्म और संघ की निष्ठा के बारे में इसमें बताया गया है। दोस्तों यही वो शिलालेख था जिससे हमें अच्छी तरह से पता चलता है कि अशोक बुद्ध से रिलेटेड थे, क्योंकि इसमें यह पता चलता है कि अशोक के बुद्ध धम्म और संघ तीनों में निष्ठा थी। <clears throat> अब उन्नीस सौ निन्यानवे में बीजक पहाड़ी से हमें गोल बुद्ध के मंदिर, बौद्ध मठ और स्तूप मिले हैं जो अशोक के काल के हैं। अशोक मौर्य राजा ही था ना, तो मोस्टली जो यहाँ पे जो चीज़ें मिली हैं वो मौर्य काल से रिलेटेड ही मिली हैं। तो बीजक पहाड़ी से हमें मिले हैं गोल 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 मंदिर हैं, मठ हैं और स्तूप हैं। इसके अलावा दोस्तों ये भी यहाँ का इम्पोर्टेंट है, सूती कपड़े में बंधी हुई मुद्राएं और पंचमार का सिक्के भी यहीं से मिले हैं अपन को, बैराठ से ही। चित्रित स्लेटी मृदभांड का प्रयोग करने वाली ईसा पूर्व संस्कृति के अवशेष भी हमें मिले। हमने ये पढ़ा था कि जो हड़प्पा और ये हड़प्पा सभ्यता थी दोस्तों, वहाँ पे स्लेटी मृदभांड यूज होते थे, है ना। तो कुछ कुछ यहाँ पे स्लेटी मृदभांड के अवशेष भी मिले हैं, जिससे हमें क्या पता चलता है कि ईसा पूर्व की सभ्यताएं भी यहाँ विद्यमान थी, है ना। वैसे तो ये तो ईसा बाद की है, क्योंकि मौर्य काल तो ईसा के बहुत बाद में आया था, है ना। लेकिन कुछ कुछ हमें ऐसा मिलता है कि यहाँ ईसा पूर्व से सभ्यता चली आ रही थी। इसके अलावा मध्ययुगीन संस्कृतियों के अवशेष भी मिले हैं। तो मुख्य रूप से तो हमें मिले हैं मौर्य काल से, इसके अलावा कुछ अवशेष हमें मध्ययुगीन संस्कृतियों के और कुछ अवशेष हमें ईसा पूर्व संस्कृतियों के मिले हैं। कुछ दोस्तों अब आप ये सोच रहे हो कि मृदभांड, देखो जैसे कोई बर्तन हो गया, पहले क्या होता था मिट्टी के बर्तन बनाते थे, फिर धीरे धीरे मतलब लोहे के इनके बर्तन और औजार बनाना सीखा। तो जैसे ये कोई भांड बना लिया मिट्टी का, अपन राजस्थानी में यूज़ भी करते थे ना पहले अपने दादा दादी वगैरह, तो जो स्लेटी और धूसर मृदभांड होते थे ना, जो मतलब ये डार्क डार्क कलर के होते थे, इन पे कोई बहुत ज़्यादा कलर नहीं होता था, थोड़ा ग्रे ग्रे सा कलर दे दिया जाता था।
ये पुरातन संस्कृति के आ जाएंगे, मतलब ये हड़प्पा और उसके आसपास के, तब लोगों ने कलर वलर करना सीखा नहीं था, है ना। उसके बाद में दोस्तों जो नए नए मृदभांड आएंगे, तो अगर हमें स्लेटी मृदभांड मिल रहे हैं तो हमें क्या पता चल रहा है, हमें पता चल रहा है कि ये सिंधु सभ्यता के आसपास के टाइम पे ऐसे बर्तन बनते थे, तो ये जो संस्कृति है ये उस समय के आसपास की है, ठीक है। लेकिन उसके बाद में जो चित्रित मृदभांड आने लगेंगे, मतलब चित्रण जिन पे होगा, कोई पीला हो जाएगा, कोई गुलाबी हो जाएगा, वो दूसरे दूसरे सभ्यताओं से रिलेटेड हो जाएंगे। तो इस मतलब वहाँ पे मिलने वाले जो बर्तन हैं या फिर और चीज़ें, उनसे हमें पता चलता है कि ये कौन सी सभ्यता से रिलेटेड रहे होंगे। कुछ लोहे उपकरण भी यहाँ पे मिले हैं। एक मेन बात ये है दोस्तों, हेनसांग जो चीनी यात्री था, जो हर्षवर्धन के काल में आया था, वो भी बैराठ में आके गया था। क्योंकि हेनसांग क्यों आया था, हेनसांग आया था बुद्ध से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनके बारे में जानकारी लेने के लिए, उनको संग्रहित करने के लिए। तो हेनसांग जो आया था वो बैराठ में भी आके गया था, क्योंकि बैराठ में भी बुद्ध से रिलेटेड गुफाएं, मंदिर, मठ ये सब मिले हैं ना, इसलिए छः सौ चौंतीस ईस्वी के आसपास हेनसांग भी यहाँ पे आया था। और दोस्तों यहाँ पे जो लिपि मिली है वह है शंख लिपि। तो शंख लिपि दोस्तों ऐसी लिपि है जैसे शंख का आकार ये वाला होता है ना ऐसे, तो शंख लिपि ऐसी लिपि है जिसमें शंख के आकार में अक्षर होते थे ज़्यादातर, उनको शंख लिपि बोलते थे, है ना। और एक तो शंख लिपि और एक सैंधव लिपि जो सिंधु सभ्यता में लिखी गई थी, है ना। दोनों लिपियां आज तक ऐसी हैं जो आज तक पढ़ी नहीं गई हैं, बाकी मोस्टली सारी लिपियां पढ़ ली गई हैं, लेकिन इन दोनों लिपियों को आज तक पढ़ा नहीं गया है। इसके अलावा दोस्तों एक मंजूषा भी मिली है जिसमें भगवान बुद्ध के अस्थि अवशेष भी यहाँ पे मिले हैं। तो यहाँ पे बहुत बड़ी मात्रा में मौर्य काल से रिलेटेड अवशेष मिले हैं। एक दोस्तों हमने हनुमानगढ़ के कालीबंगा पढ़ी, तब मैंने आपको बताई थी रंगमहल सभ्यता भी है एक, तो रंगमहल के बारे में भी जान लेते हैं। उत्खनन किया गया था उन्नीस सौ बावन से चौवन में। हन्ना रिड, हन्ना रिड ये स्वीडिश उत्खनन करता थे, मतलब स्वीडिश आप बोल लो कि स्वीडिश विशेषज्ञ थे। इन्होंने खोज की थी कब, उन्नीस सौ बावन से चौपन चौवन में। और कौन सी नदी, हनुमानगढ़ में तो एक ही नदी बहती थी, सरस्वती, जो प्राचीन सरस्वती नदी थी, घग्गर नदी, उसके किनारे, ठीक है। अब यहाँ पे कौन से काल के अवशेष मिले हैं, यहाँ पे बुद्ध से भी बाद के मिले हैं, मौर्य से भी, कुषाण और पूर्व गुप्तकालीन। तो मौर्य से बाद में आया था गुप्त वंश, तो कुषाणकालीन और पूर्व गुप्तकालीन अवशेष मिले हैं। और ईसा पूर्व से लेकर तीन सौ शताब्दी, तीन सौवीं ईस्वी तक के मिले हैं। यहाँ पे ईसा पूर्व से स्टार्ट हो गए थे, कुछ ईसा पूर्व के भी मिले हैं, फिर जैसे पहले ईसा पूर्व चल रहा था और फिर ईस्वी आ गई, तो तीन सौवीं ईस्वी तक के अवशेष यहाँ पे मिले हैं। तो मिलने वाली चीज़ों में क्या है, गंधार शैली की तो मृण मूर्तियाँ मिली है। मृण मूर्तियाँ मतलब मिट्टी की मूर्तियाँ, कौन सी शैली की, गंधार शैली की। दो शैली अपने यहाँ पे चलती थी, गंधार शैली और मथुरा शैली, ठीक है। वो दोनों मैंने आपको हिस्ट्री में पढ़ाई थी, देखना हो तो playlist में जाके आप इंडियन हिस्ट्री चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको मिल जाएंगी।
और यहाँ की एक मूर्ति जो फेमस है वो है शिष्य और शिक्षक की मूर्ति यहाँ पे रंगमहल की प्रसिद्ध है। इसके अलावा क्या क्या मिला है? इसके अलावा मिला है घंटाकार मृदपात्र, मतलब मिट्टी के बर्तन मिले हैं जो घंटे के आकार में हैं ऐसे, ठीक है। पंचमार्क का कनिष्क कालीन मुद्राएं, पंचमार्क की हुई कनिष्क काल की मुद्राएं मिली हैं। इसके अलावा टोटीदार घड़े मिले हैं, लाल गुलाबी मृदभांड। अब ये देखिए लाल गुलाबी आ गए ना, इतनी देर हम क्या पढ़ रहे थे, चित्रित धूसर, है ना, चित्रित धूसर कलर के। और अब देखो जैसे जैसे सभ्यता का विकास होने लगा वैसे वैसे लोग रंग भी बनाने लगे, रंग जानने भी लगे, सजावट की चीज़ें भी जानने लगे। तो अब इन पे लाल और गुलाबी कलर किया जाने लगा। तो लाल गुलाबी कलर के मृदभांड किससे रिलेटेड रिलेटेड हो जाएंगे, गुप्त काल से और कनिष्क काल से, ठीक है। अंगूठियाँ मिली हैं, कांसे के बाजूबंद मिले हैं, ताबीज मिले हैं और हत्थे भी मिले हैं। तो ये कांसे से बनी हुई चीज़ें भी यहाँ पे मिली हैं। कुषाण काल और उससे भी पुरानी 105 मुद्राएं यहाँ पे मिली हैं। दोस्तों यहाँ पे हम लोग पढ़ रहे हैं कि कुषाण और गुप्त काल के अवशेष मिले हैं, तो कुषाण काल की और कुषाण काल से भी पुरानी कितनी टोटल मुद्राएं मिली हैं, 105 मुद्राएं मिली हैं। दो कांसे की सील भी मिली है। सील जो होती थी ना, सील अभी भी जैसे होती है सरकारी ऑफिसेज में सील दी जाती है, वो वाली सील भी मिली है। तो <coughs> पहले के जो राजा महाराजा होते थे वो भी सील यूज़ करते थे, तो वो सील भी मिली है और वो किसके काल की है, कनिष्क काल की है। इनका मुख्य भोजन था चावल और ये लोग शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे। चावल के अलावा ये लोग भैंस, सुअर, पक्षी और मछली का मांस भी खाते थे। मंदिरों के अवशेष भी मिले हैं दोस्तों। गुप्त काल में तो मंदिरों के अवशेष अच्छे खासे मंदिर बनने लग गए थे, हम हिस्ट्री में भी पढ़ते हैं। तो यहाँ पे मंदिरों के अवशेष मिले हैं और जिसमें धूप, दिया, घंटियाँ, व्रत, इनसे तो पूजा करने के प्रतीक मिले हैं। इसके अलावा मातृ देवी, शिव और कृष्ण की पूजा के अवशेष भी मिले हैं। अगर मनोरंजन की चीज़ों में देखें तो नृत्य करना और जुआ खेलना इनके मनोरंजन के साधनों में आता था। तो ये दोस्तों जो भी गुप्त काल से रिलेटेड, गुप्त काल के तो अपने पास पुस्तकें भी हैं, है ना, तो वही गुप्त काल से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पे मिली है। तो अपन ने गुप्त काल में वैसे भी देखा था कि जुआ खेलना, नृत्य करना, पशुओं की लड़ाई, ये उनके मनोरंजन के साधन होते थे, है ना। मंदिर बनने ही लग गए थे गुप्त काल में, है ना, और मथुरा और गांधार शैली की मूर्तियाँ भी बनती थी। तो ये सारी चीज़ें ही यहाँ रंगमहल सभ्यता से अपने यहाँ पे मिली हैं। इसके अलावा दोस्तों नोह सभ्यता का नाम आता है, तो वही सारी चीज़ें जैसे छोटी मोटी चीज़ें मिली हैं, इतनी इंपॉर्टेंट कुछ थी नहीं। तो नोह सभ्यता भरतपुर में है, ये याद रखिएगा। नगरी सभ्यता चित्तौड़गढ़ में है, ये याद रखिएगा। और यहाँ पे शिवी जनपद के अवशेष मिले हैं, थोड़ा बहुत कुछ इंपॉर्टेंट इसमें था नहीं। और इसके अलावा एक जोधपुरा सभ्यता थी, जोधपुरा सभ्यता शुंग और पाषाण काल के अवशेष मिले हैं जोधपुरा सभ्यता में। <clears throat> और लोहा उपकरण बनाने की भट्टियाँ मिली हैं इस पर, ठीक है। जोधपुरा जयपुर में है, बस आप ये याद रखिएगा। और लोहा उपकरण बनाने की भट्टियाँ यहाँ पे मिली हैं। सुनारी दोस्तों खेतड़ी झुंझुनू में है और लोहा बनाने की भट्टियाँ और शस्त्र यहाँ पे मिले हैं। तो सुनारी कहाँ है? खेतड़ी जोधपुर में। और जोधपुरा कहाँ है? जयपुर में। नोह कहाँ है? भरतपुर में। और नगरी कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में। इनके बस आप नाम नाम याद रख लोगे तो भी काफ़ी है।
एक दोस्तों ये फेमस है रैंड टोंक की सभ्यता, इसमें एक दो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। तो ये ढील नदी के किनारे मिली है, तो अजीब सी नदी है, नाम अपन ने सुना नहीं है पहले कभी, तो ढील नदी के किनारे मिली है। और पूर्व गुप्तकालीन अवशेष, गुप्त काल से भी पहले के अवशेष यहाँ पे मिले हैं। यहाँ पे दोस्तों लोह सामग्री का बड़ा भंडार मिला है, बहुत सारी लोह सामग्री हमें यहाँ पे मिली है, इसलिए रैंड या टोंक सभ्यता को प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं। रैंड को प्राचीन भारत का टाटा नगर, क्योंकि वर्तमान में जो टाटा नगर है दोस्तों वहाँ पे लोहा भारी मात्रा में उत्पादित किया जाता है, तो प्राचीन भारत का टाटा नगर किसे कहते हैं? रैंड को, जो टोंक में स्थित है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी लोहा सामग्री हमें मिली है, जिससे पता चलता है कि उस ज़माने में यहाँ पे बहुत सारा लोहा बनाया जाता था और लोहे के उत्पाद बनाए जाते थे। इसके अलावा एशिया का सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार भी यहाँ मिला है। सबसे बड़ा सिक्कों का भंडार, एशिया में इतनी ज़्यादा संख्या में सिक्के कहीं भी नहीं मिले हैं जितने कि रैंड में मिले हैं। और रैंड में मुख्यतः जो सिक्के मिले हैं उनमें चांदी की मुद्राएं सबसे ज़्यादा हमें मिली हैं। इसके अलावा कुछ कांसे और कुछ सोने के सिक्के भी मिले हैं, लेकिन उनमें सबसे ज़्यादा जो संख्या है वो चांदी के सिक्के हैं। उत्खनन करवाया था उन्नीस सौ अड़तीस में डॉक्टर केदारनाथ पुरी ने। किसने खोजा था? केदारनाथ पुरी ने। कब? उन्नीस सौ अड़तीस में। मथुरा कला की मृण मूर्तियां हमें इनसे मिली हैं। कौन सी कला की? मथुरा कला की। आ, उससे तो देखो गांधार कला की मृण मूर्तियां अपन को मिली थी। ये देखिए बैराठ से तो हमें, एक मिनट, हम्म, कुछ मात्रा में हमें बैराठ से भी गांधार कला की मूर्तियां मिली हैं और कुछ मात्रा में, अ, बैराठ में मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, लेकिन वहाँ पे भी कुछ मात्रा में बै-, अ, हमें गांधार मूर्तियाँ मिली हैं। और रंगमहल जो हनुमानगढ़ है दोस्तों, वहाँ पे भी हमें गांधार कला की मिट्टी की मूर्तियाँ मिली हैं। लेकिन ये जो है, अ, रैंड में, टोंक में, यहाँ पे हमें मथुरा कला की मृण मूर्तियाँ मिली हैं। ठीक है, मथुरा कला, ये दो अलग-अलग कलाएं हैं, ज-, मतलब इनसे जो पेंटिंग की जाती थी वो अलग-अलग तरीके से की जाती थी, वो आप हिस्ट्री में देख सकते हो। और शीशे की एक मुद्रा मिली है, इस पे मालव जनपदस लिखा हुआ है। यहाँ पे सीसा मतलब, सीसा मतलब कांच नहीं होता, सीसा मतलब एक धातु होती है, उसका नाम है सीसा। तो उस सीसा धातु की बनी हुई भी मुद्रा मिली है जिस पे मालव जनपदस लिखा हुआ है। मालव जनपदस का मतलब होता है मालव जनपद से रिलेटेड था ये, ठीक है। और नगर टोंक में, नगर एक और सभ्यता है जो टोंक में स्थित है, यहाँ पे भी लोहा सभ्यता के ही अवशेष मिले हैं। तो ये थी दोस्तों हमारी प्रमुख सभ्यताएं, लगभग ग्यारह बारह सभ्यताएं हमने पढ़ ली हैं। तो सभ्यताओं में इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, बस जो दो लेक्चर पहले के हैं उनको रिपीट कर लीजिएगा, इनसे, इनमें से ही क्वेश्चन बनेगा। ज़्यादातर तो यही पूछेंगे कि निम्न में से ये सभ्यता कहाँ पाई जाती है, है ना। और जो थोड़ी उससे ऊपर लेवल के एग्जाम हो जाएंगी उनमें ये सभ्यताओं में जैसे कि कालीबंगा में मिले हैं अपन को जू-, अ, जूते हुए खेत के अवशेष मिले हैं, अग्निकुंड मिले हैं, भूकंप के साक्ष्य मिले हैं, घोड़े की अस्थियाँ मिली हैं लोथल में, है ना।
ऐसी कुछ कुछ चीज़ें जो इम्पोर्टेंट है किसी सभ्यता में वो पूछ ली जाती हैं। थोड़ा अगर हार्ड पेपर बनाना हो तो जैसे प्राचीन भारत की टाटा नगरी किसे कहते हैं, भारत सभ्यताओं में ताम्र सभ्यता किसे कहते हैं, ऐसी चीज़ें पूछ ली जाती हैं। तो बहुत सी कॉमन सी चीज़ें बहुत ही सरल शब्दों में समझाने की कोशिश की है। उम्मीद है आप सबको समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच.